Amazon इस दुनिया की सबसे बड़ी e-commerce platform है लेकिन Amazon के इतने ज़्यादा competitors आ चुके हैं कि Amazon को भी यह बात समझ में आ चुकी है कि अगर किसी भी तरीके से Amazon अपने आपको इन से उपर रखना चाता है तो कुछ भी करके उसे अपने delivery और अपने logistic process को सबसे fast और सबसे अच्छा करना होगा तो इस process को सुधारने के लिए Amazon पिछले 4 सालों से billions of dollars अपने इस process को सुधारने में लगा चुका है लेकिन अगर वहीं बात की जाए उनके competitors की जो की छोटे brands है लेकिन इनके पास तो billions of dollars पैसा नहीं है कि वो अपने logistic को सुधारने में खर्चा कर सके तो इस case में क्या सारे company बंद होने वाले है जी नहीं इन लोग में भी एक process लिकाला है कि इस case को सुधारने के लिए इस process को सुधारने के लिए वो किसी भी third party की help लेंगे जिसको पूरी तरीके से अपने logistic के काम को दे देंगे और उन्हें बोलेंगे कि इसे efficient तरीके से सम्हालो अब ये एक बहुत बड़ी problem है कि एक काम को सम्हालेगा को अब जैसे आपको पता है कि जहाँ problem होती है उस sector में एक startup का आना बहुत ही जादा मामूली सी चीज है अब इस problem को solve करने के लिए एक बहुत बड़ी company स्टार्ट हुई जिसका नाम था delivery जो कि एक Indian based logistic company है अगर मैं delivery की बात करूँ तो delivery एक Indian based logistic e-commerce company है जो कि इंडिया में स्टार्ट हुई गुडगाओं में 2011 में ये establish हुई और ये फिलाल पूरे इंडिया की logistic e-commerce सेक्टर में dominating company है अगर मैं और details की बात करूँ तो delivery 2011 में start हुई और 2019 में इन्होंने 15 rounds में 1.69 billion dollars की funding उठाई है और 2019 में ही ये एक unicorn भी बन चुके थे इनके पीछे बहुत बड़े-बड़े investors भी है फ़र एक्जामपल soft bank है tiger global है light speed है nexus ventures है अगर मैं आपको logistic process को अच्छी तरीके से explain कर अगर मैं बात करूँ logistic से तो logistic का मतलब होता है कि जब आप किसी भी platform पे e-commerce platform पे जाके कोई order place करते हैं तो उस order को अपने warehouse तक लाना उसको ship pack करना उसकी shipment करना उससे deliver करना वहां से payment लेना और फिर से e-commerce platform तक पहुँचाना इस पूरे unorganized और complex process को अच्छे से करने को ही logistic कहा जाता है अगर मैं services की बात करूँ कि delivery कौन-कौन से services देती है तो बेशक यह एक e-commerce logistic company है लेकिन बाकी सारे couriers के काम भी करती है for example last mile delivery हो गया reverse logistic हो गया payment collection हो गया B2B, B2C, C2C यह सारे तरीके के delivery वो करती है तो अब बात करते हैं कि delivery company start कैसे हुई इनकी startup story क्या है तो इनके जो दो co-founders है साहिल एं सुराज जो की IIT और NIT से mechanical engineers है यह लोग गुडगाओं में रहा करते थे एक दिन जब इन्होंने अपने किसी food को order किया तो food को delivery होने में रात के साड़े 11 बच गये जब उन्होंने delivery बहुत से पूछा कि इतना जादा लेट की हुआ तो उन्होंने बूला कि सर हमारी job बहुत जल्दी बंद होने वाली है हमारी job बहुत जल्दी जाने वाली है क्यों उनके manager ने उनको बताया उस restaurant के manager ने उनको अच्छे से बताया कि किस तरीके से वो अपने restaurant को चलाने में loss में जा रहे है क्योंकि जो इनके delivery का process होता है उनको बहुत जादा expensive पढ़ रहा है तो इस case में उन्हें अपने delivery boy को job से लिकालना पड़ेगा और अगर उसके बाद भ चुरुआत होते delivery company की साहिल और सुराथ जब यह company चला रहे थे तो उनको यह बात समझ में आ गई कि यह company को अगर हम normal लोगों की तरह delivery company की तरह चलाएंगे तो हम उन लोगों से अलग नहीं हो पाएंगे और हम आगे नहीं बढ़ पाएंगे तो उन्होंने बोला कि हम अपन पिच्चर में आते हैं कपिल भारती जो की IIT डेली से जिन्होंने mechanical engineering भी की है और ये दो company के founders भी रह चुके हैं 11 रूपीज और इन्होंने ये दो company को found भी किया था इन company को start भी किया था तो इन्होंने decide कि ये इनकी tech में मदद करेंगे अब इनी की help करने के लिए एक और इंस जैसे की और ज्यादा funding ज़रो थी तो इनके आते हैं last founder जिनका नाम है mohit tendon जो की IIT कानपूर से mechanical engineer है और इन्होंने इनकी funding उठाने में बहुत ज्यादा help की है तो ये रही इनकी पूरी team जिन्होंने पूरी तरीके से delivery को real एक startup एक unicorn एक कहते ना one of the amazing one of the reputed logistic company बनाया है इंड बात करते हैं कि delivery company किस तरी से काम करती है कि इनका business model क्या है इनका revenue model क्या है तो सबसे पहला काम तो की delivery तीन सेक्टर में operate करती है वो है B2B, B2C and C2C ये तीनों सेक्टर में सबसे जादा अगर किसी delivery company किसी logistic company के सामने आता है सबसे बड़े तीन criteria वो है warehousing, transport and e-commerce platform अब एक इनों चीज़ को दरा समझते है, e-commerce platform मतलब कि मैंने आपको पहले ही बताया कि delivery पूरी तरीके से e-commerce logistic को समालने का काम करती है, तो उनके हिसाब से उनके साथ partnership करना, उनका पूरा process ये पूरा एक अलग से ही चलता है, एक अलग branch में ही चलता है, जिसे हम लोग e-commerce branch बोलते ह हैं, दो branch सबसे पहला warehousing, अब warehousing इनके खुद के है, 40 plus cities में इनके खुद के warehouse है, इन्हों ने अपने warehouse क्यों बनाए, क्योंकि अगर ये किसी third party है, third party vendor से अपने उनके warehouses का इस्तमाल करते हैं, तो अगर कुछ भी problem आ जाती, तो वो लोग, उन लोग के लिए operate करना बहुत जाता है, इन्होंने खुद के warehouses बनाना स्टार्ट किये, फिलाल इनके 40 से ज्यादा cities में खुद के warehouses है, तो अगर बात करें इनके transportation service की, तो फिलाल ये 19,000 plus pin course में delivery देते हैं, और 2500 plus, मतलब 2500 plus cities में अपने delivery के काम को करते हैं, अब बढ़ते हैं कि ये revenue किस तरह कमाते हैं, इ इनके से prime membership जैसा कोई forum लाए, इनके delivery का एक simple सा logic है कि ये per unit delivery पे अपना पैसा चार्ज करते हैं, अब जब ये per unit delivery पे पैसा चार्ज करते हैं, तो ये profitable है, अगर देखेंगे तो इनके जो comparatively loss थे इतने सालों से बहुत ज़दा कम हो चुके हैं, और अब ये profit की तरफ बढ़ फिर दूसरे लोग के साथ ये अलग अलग delivery करते हैं, कोड़े delivery भी करते हैं, तो इनको पूरी तरीके channelize करना एक बहुत ज़दा important काम था उनलोग के लिए, और second ये अपने जो भी काम करते हैं, वो सारे data के through करते हैं, कि जो भी इनको data मिलता है, जो कि इनके पास data होता है, उसके through जो उनको analysis मिलता है, उसके through अपने सारे actions लेते हैं, ये हो गया उनकी पूरी तरीके से business model और revenue model, अब बात करते हैं कि delivery company इतनी ज़्यादा successful क्यों है, बाकी सारे competitors से delivery company इतनी ज़्यादा अच्छी और इतनी ज़्यादा profitable क्यों है, तो सबसे पहला law of leadership, delivery company सबसे पहली एसी company थी, जिनोंने e-commerce में logistic को establish किया, e-commerce के logistic को समालने का बेडा उठाया, industry की समझ इनको बहुत जादा थी, जब 2011 में start हुआ था, इनको पता था कि फिलाल इस पूरे industry की valuation 160 billion dollars है, लेकिन आने वाले time pay, flip card, snap deal, ऐसे बहुत सारे e-commerce startups आने वाले हैं, जिसे इनके logistic की market है वो बहुत जादा बढ़ जाएगी, तो आज के फिलाल बात की जाए तो 400 billion dollars से जादा बड़ी ये market है, आज बड़ी-बड़ी e-commerce platform अपने logistic को सुधारने के लिए billions of dollars खर्चा करती है, तो सबसे पहला था, इनको law of leadership समझ में आ गई, इन्होंने अपने industry को बहुत अच्छे पहला अपने data का analysis करके, technology का इस्तमाल करके वो अपने इसको सुधारने कोशिश करेंगे, और last one कि ये अपने high-tech infrastructure और high-tech speed के हिसाब से logistic को operate करेंगे, जिससे e-commerce platform को अपने logistic को सुधारने में बहुत बड़ी help करेंगे, तो ये इनका vision था, इनकी tagline भी इनकी vision से match काती है, ये सब लोग कहते हैं, big world, big world, big world, ये बहुते हैं, for delivery the world is very small, ये इनकी tagline है, और चौथा जो सबसे जादा important reason है, जिससे delivery company, दूसरे logistic company से सबसे आगे है, वो है इनके acquisitions, इन्होंने तीन company का acquire किया, सबसे पहला transitional robotic, जो कि एक California based logistics startup है, जो कि पूरी तरीके से drone की मदद से लोरू based startup है, ये इस startup ही खासत क्या है, कि ये through road सबसे fastest delivery करने में expert है, और third है प्राइमा seller, अब प्राइमा seller क्या काम करती है, प्राइमा seller का एक ही काम है कि वो इनके जो database है, इनके जो technology sector है, पूरी तरीके सो उसको समालने में इनकी help करती है, तो इनके जो तीन acquisitions से बहुत जादा hardcore role play करते हैं, इनके successful होने के reasons में, अगर आप funding की बात करें, तो delivery company ने अपने 15 round में लगभग 1.69 billion dollars की funding उठाई है, जिसमें investors जो हैं, वो बहुत बड़े बड़े tycoon investors involved है, for example software and vision fund, nexus ventures, tiger global, light speed, ऐसे बहुत बड़े बड़े venture capitalist ने इनको funding देके रखी है, 2021 में इन्हो अपना IPO भी लाया था, जिसमें इन्होंने public से 1 billion dollar पैसा भी उठाया था, अपने IPO की थरूप, अब बात करते हैं, इनके competitors के बारे में, कि इनके कौन ऐसे ऐसे competitors हैं, जो इनके उपर थोड़ा threat type नहीं बहुत सकते, लेकिन थोड़ा जादा मुश्किल कर सकते हैं, delivery को company के सबसे hardcore, बोल सकते हैं, सबसे ज़ादा बड़े competitors हैं, फिलाल इस market में, तो आज की case study यहीं पेंड करते हैं, अगर बात करें कि आपको इनसे क्या-क्या सीखना चीए, तो मैं बस बोलूँगा, एक चीज़ सीखना चीए आपको, कि इन्होंने एक बार भी नहीं सोचा, अ पहले ने on time public hire किया, और सीधे के सीधे अपना startup start किया, इन्होंने कोई भी decision लेने से पहले hesitate नहीं किया, इन्होंने कुछ भी 4-5 चीज़े सोची नहीं, इनको लगा कि company successful हो सकती है, और इन्होंने start कर दी, तो मैं यहीं बोलूँगा कि इनसे अगर आपको कोई भी चीज make the decision and do whatever you want to make your decision right, see you in the next video, साइवनारा